हाय गाइज, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे साइंस से एक महत्वपूर्ण प्रश्न, विद्युत धारा क्या है, इसका समीकरण एवं मात्रक लिखें। दोस्तों विद्युत धारा क्या है, पहले इसका परिभाषा देना है और फिर इसका समीकरण और मात्रक लिखना है। तो पहले दोस्तों हम विद्युत धारा का परिभाषा देंगे। तो विद्युत धारा का परिभाषा है दोस्तों, किसी चालक पदार्थ में, यानी किसी चालक पदार्थ में किसी दिशा में दो बिंदुओं के बीच आवेश के व्यवस्थित प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं। इस तरह से हम इसका परिभाषा लिखेंगे और फिर इसका समीकरण लिखेंगे और फिर इसका एसआई मात्रक लिख देंगे। ये क्वेश्चन दोस्तों कंप्लीट हो जाएगा। लिखेंगे कैसे दोस्तों, किसी चालक पदार्थ में, किसी चालक पदार्थ में, दोस्तों चालक और कुचालक आप समझते हैं। चालक वे पदार्थ होते हैं जिनसे होकर विद्युत धारा प्रवाहित होती है और कुचालक वे पदार्थ होते हैं दोस्तों जिनसे होकर विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है। जैसे लकड़ी ले लीजिए, ये कुचालक है, इनसे होकर विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी। जबकि लोहा लीजिए, स्टील लीजिए, ये जो है चालक पदार्थ है और इनसे विद्युत धारा प्रवाहित होती है। सोना चांदी सभी चालक पदार्थ है। तो किसी चालक पदार्थ में किसी दिशा, क्या लिखेंगे आगे, किसी किसी दिशा में दो बिंदुओं, ठीक है, दो बिंदुओं के बीच लिखेंगे, दो बिंदुओं, दो बिंदुओं के बीच, के बीच, दो बिंदुओं के बीच आवेश के, आवेश के व्यवस्थित, यानी सही तरीका से व्यवस्थित, व्यवस्थित प्रवाह को, प्रवाह, प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं। दोस्तों इसे एक बार और हम समझ लें। किसी चालक पदार्थ में, यानी पदार्थ जो होना चाहिए चालक होना चाहिए, कुचालक नहीं होना चाहिए, क्योंकि कुचालक से होकर विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगी। किसी चालक पदार्थ में किसी दिशा में दो बिंदुओं के बीच, कोई भी दिशा हो लेकिन दो बिंदु के बीच, मान लीजिए आप जो है विद्युत धारा को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाना चाहते हैं, वही दो बिंदु हुआ दोस्तों। मान लीजिए आप यहाँ से विद्युत धारा यहाँ तक ले जाना चाहते हैं तो ये दो बिंदु हुआ, यानी यहाँ से वहाँ तक विद्युत धारा जाएगा। तो क्या हुआ यहाँ पे, किसी चालक पदार्थ में किसी दिशा में दो बिंदुओं के बीच आवेश के व्यवस्थित प्रवाह को विद्युत धारा कहते हैं। ये हो गया दोस्तों इसका परिभाषा। अब हम लिखेंगे दोस्तों इसका समीकरण। तो विद्युत धारा बराबर क्या होता है दोस्तों, विद्युत धारा, विद्युत धारा बराबर होता है प्रवाहित विद्युत धारा, क्या होता है? प्रवाहित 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 विद्युत धारा बटा प्रवाह में लगा समय, प्रवाह में लगा समय, ये समीकरण हो गया। दोस्तों इसको आप चाहे तो सिंबल में भी लिख सकते हैं, जैसे विद्युत धारा को आई से सूचित करते हैं, आई से, तो आई बराबर क्या हो जाएगा, और प्रवाहित विद्युत धारा जो है इसको क्यू से सूचित करते हैं, क्यू से, तो क्यू बटा अप्रवाह में लगा समय टी यानी टाइम, क्यू बटा टी। तो इस तरह से हम समीकरण के रूप में, ये हिंदी रूप में और ये जो है ये सिंबल के रूप में लिख सकते हैं। और एक और लिखेंगे दोस्तों, चूंकि इसका मात्रक भी लिखना है, तो विद्युत धारा का एसआई मात्रक होता है एम्पियर। लिखेंगे विद्युत धारा का एसआई मात्रक, एसआई मात्रक एम्पियर, एम्पियर, एम्पियर होता है दोस्तों, एम्पियर, इसको ए से सूचित करते हैं, एम्पियर होता है या है, लिख दीजिए है, विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर है। और इस तरह से ये क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है दोस्तों।